वो मिले ना इन्होंने कुछ कहा न वो कुछ बोले मीटिंग होई आखे मिली बात आई गई हो गई जी हाँ हम बात कर रहे हैं CBI के बाद RBI में मचे घमसान की जरह सोचिए विद्धिया संकरतिवारी इंडिया निउज के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए RBI में भी कुछ CBI की तरह ही घमसान है जैसे ही RBI के डिप्टी गोवर्नर विमल अचारी ने सरकार की तरह फिसारा करते हुए कहा कि बैंक को स्वायत्ता दे जाया उससे स्वायत्ता पुर्वा काम करने दिया जाया मुंबई का प्रोग्राम था बिजनेसमेन का कारिक्रम था वहां से एक तरह से बिजनेस का ही संदेश देना था जो संदेश देना था उन्होंने संदेश दे दिया उसके बाद कुछ इस तरह से सरकार और RBI के बीच में तनाव पैदा हुआ जिसको लेकर के वित मंत्री रहपी चितमरम ने भी अपनी सलाह दे डाली कि सरकार और केंद्री बैंक को आपस में बैठ करके मसले को सुझा लेना चाहिए क्योंकि इससे मार्केट पे दबाव बनता है बिल्कुल चितमरम सामने सही सुझाओ दिया था जानते हैं मसला क्या है क्यों आखिरकार ये आपस में तनाव पैदा हो रहा है और सरकार इसको संगठन भी इस चखड़े में कूद गया है और वो रिजर बैंक के फेबर में आकर के खड़ा हो गया है जबकि समाने तरफे जो कर्मचारी संगठन है वो अपनी मांगों को लेकर करके हमें से अर्बियाई के खिलाफी अंदोलन करता रहा था लेकिन इस मसले में वो केंद् ब्रफानी बरतने के लिए निर्देश दे रखा है सतकता बरतने के निर्देश को संभल संभलकर कर कदम उठाने को कहा है इससे सरकार को ये लग रहा है कि चुनावी साल में यदि बैंकों को लून देने से रोका गया तो फिर तो उसके सारे चुनावी समिकरण कर बढ़ा जाएंगे लेकिन RBI को इस बात से मतलब नहीं कहां आपका समिकरण बन रहा है और कहां समिकरण बिगड़ रहा है उसके उपर जो NPA का दबाओ है बैंकों के उपर जो NPA का दबाओ है और ये जो है गाइडलाइन्स जारी करता है RBI तो कहीने कहीं RBI की भी जिमेदारी बनती है पिछले दिनों उसने इसी बात को ले करके अपना जो इंडिपेंडेंट डिरेक्टर होता है उसको हटाने की बात कह दी थी किसे हम इसको हटा लेते हैं तो दरसल दोनों के बीच में जो भी मतभेद है वो नितिगत चीजों को ले करके है कि RBI चाहता है कि जो बैंकों का कंट्रोलिंग है उसको कंट्रोल करने के लिए उसे और जादे स्वैत्ता और अधिकार दिये जाए और जबकि सरकार जो है इस बात के लिए अपने को पूरी तरह से तयार इसलिए नहीं पाते हैं कि बहुत सारे जब आप सरकार में होते हैं सत्ता में होते हैं तो आपको बहुत सारी ऐसी उजनाय चलानी पड़ती है जिससे की आप पॉपलर हो लोगों तक उसका लाग पहुँचे और उसका आपको सियासी फायदा हो लेकिन बैंक जो होता है जो आरबियाई है वो इस सब चीजे नहीं देखता है इसी वज़ा से ये मत्भेद उबजे हैं और खास बात है कि इसी सरकार ने रगुराम राजन को एक तरह से हटा करका उनने छोड़ा था लेकिन संदेश ही गया था कि सायद सरकार उनको नहीं चाहती है और उरजीत पटेल को लेकर के आई थी और उरजीत पटेल के आने के बावजूद यदि उन्हीं से मत्भेद उभर गए हैं ठीक उसी तरह से जैसे कि सीवी आई के डिरेक्टर की नियुक्ति डिरेक्टर अलोग बर्मा की नियुक्ति इसी सरकार ने की थी सरकार पे दबाव बढ़ना सुभाविक है और सरकार बिल्कुल नहीं चाहेगे कि ये संदेश जाए तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहे हैं हमारा डिजिटल चैनल इन खबरों से सब्सक्राब कीजिए